पढ़ाई खराब हो।
सारी ले ले जा ए भाई तू ना गिर जा। मुँह पर तो लगा दी। ए क्या तुम मार रहे हो इसके? ज़ोर से मारो ना।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। मुजफ्फरनगर के इस वीडियो ने देश में हर उस व्यक्ति को परेशान किया जो समझता था कि शिक्षा आपको बेहतर इंसान बनाती है। बहरहाल, उत्तर प्रदेश पुलिस ने नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस के तहत एक मामला तो दर्ज किया है। आखिर क्या वजह है कि हमारे स्कूल और विश्वविद्यालय नफ़रत के नए ठिकानों के तौर पर बदल रहे हैं और इस पूरे संदर्भ में नागरिक समाज की भूमिका क्या होगी? इन्हीं सारी चीज़ों पर बात करने के लिए हैं आज हमारे साथ प्रोफेसर अपूर्वानंद। अपूर्वानंद दिल्ली यूनिवर्सिटी में हिंदी के प्रोफेसर हैं। अपूर्वा सर, न्यूज़ क्लिक से बात करने के लिए आपका शुक्रिया। मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि सरकार या सत्ता पक्ष के जो भी लोग हैं, आ, उनका तर्क इस मामले में ये है कि शिक्षक की ट्रेनिंग नहीं हुई थी। आ, क्या ये सिर्फ ट्रेनिंग का मसला है?
नहीं अवश्य ही यह प्रशिक्षण का मसला है क्योंकि शिक्षक होने की तैयारी आपको करनी पड़ती है। <clears throat> लेकिन जिन अध्यापिका का ज़िक्र आ रहा है उनका दावा है कि उन्होंने प्रशिक्षण लिया था। आप प्रशिक्षण लिए हों या ना लिए हों, आपको ये पता होना चाहिए प्राथमिक बात कि स्कूल में आप शारीरिक दंड नहीं दे सकते। और इस बात को लेकर भले ही समाज में दूसरा मत हो, क्योंकि समाज अभी भी ये मानता है कि दंडित करके अनुशासित किया जाना चाहिए, लेकिन अध्यापक को समाज के इस मत के साथ नहीं होना चाहिए। इस मामले में हम यह देख रहे हैं कि स्कूल की जो अध्यापिका हैं वे बार बार यह कह रही हैं कि उनको चूँकि अभिभावकों ने ही कहा था बच्चे को टाइट करने के लिए, इसलिए वे टाइट कर रही थी और यह उनका अधिकार है। और गाँव के लोगों को भी इससे कोई ऐतराज़ नहीं है कि शारीरिक दंड दिया जाए। तो पहली बात तो यह है कि शारीरिक दंड देने को लेकर या बच्चों को अनुशासित करने के लिए हर तरह से दंडित करने को लेकर समाज में एक तरह की सहमति है। वह उनको पीटना और उनको दूसरे शारीरिक कष्ट देना या उनको फेल करते रहना, ये सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं। लेकिन कोई यह तर्क नहीं दे सकता या दे सकती कि वो स्कूल चला रहा है और उसके बाद भी उसे इस बात का पता नहीं है कि कानूनन यह जुर्म है, है ना, और वो ये नहीं कर सकता। तो सरकार का यह तर्क, और सरकार इस तर्क को अगर उनके पक्ष में दे रही है कि नहीं नहीं ये कोई ख़ास बात नहीं है, तो और भी चिंता का विषय है, क्योंकि सरकार को, कम से कम सरकार को ये कहना चाहिए कि उसके लिए और कुछ हो ना हो यह अस्वीकार्य है।
सर, नफ़रत की जो सबसे बड़ी मिसाल है वो जर्मनी से मिलती है, जहाँ पर लाखों लोगों को सिर्फ इसलिए मार दिया गया क्योंकि वो अलग धर्म को मानते थे, अलग विश्वास को मानते थे।
जब ऑस्विच हुआ जर्मनी में, उसके बाद ये मान्यता थी कि दूसरा ऑस्विच नहीं होना चाहिए। आप अक्सर थियोडोर अडोर्नो को कोट करते हैं। क्या हमारी शिक्षा ने, हमारे स्कूलों ने, हमारे विश्वविद्यालयों ने हमें नफ़रत से लड़ने में फेल हुए हैं?
देखिए, यह बात जर्मनी में हिटलर क्यों पैदा हुआ और हिटलर को इतना समर्थन क्यों मिला, इसकी जांच की गई। क्या हिटलर एक अपवाद था? और लोगों ने यह देखा कि नहीं, समाज ने हिटलर को पैदा किया। 1938 का एक किस्सा है एक स्कूल का, मुझे नाम ठीक से याद नहीं है, जर्मनी बर्लिन के एक स्कूल का, जिस जिसमें और और उस किस्से को याद करता है वो यहूदी छात्र जो जीवित रह गया बाद में और उसने आ, अपने बुढ़ापे में यह इंटरव्यू दिया, जिसमें उसने कहा कि मुझे अभी तक वो क्लास याद है जिसमें अध्यापक आए और छात्र खड़े हुए और छात्रों ने हाय हिटलर कहा। उसने कहा कि मैं भी खड़ा होना चाहता था क्योंकि मैं सब में शामिल हो जाना चाहता था, लेकिन मेरे अध्यापक ने जान मुझे बैठने के लिए कहा। इससे मुझे सबने पहचाना कि मैं यहूदी हूँ। फिर उन्होंने मुझे बुलाया और मेरा होमवर्क ख़राब था, इसके लिए ख़ास कर मुझे चिन्हित किया और कक्षा में सबसे पीछे बिठा दिया। यह बात उसको आज तक याद है, बुढ़ापे तक। इस घटना को अगर Muzaffarnagar की घटना से आप मिलाकर देखें तो बहुत सारी समानताएं मिलती हैं, क्योंकि अध्यापिका का कहना है कि वो होमवर्क नहीं करने के चलते टाइट कर रही थी, लेकिन जब वो टाइट कर रही थी तो वो ख़ासकर उसकी मुसलमान पहचान को उजागर कर रही थी। उसका भी कहना है कि मैंने सिर्फ यह कहा था कि मुसलमान माएँ अपने बच्चों को लेकर मामा के यहाँ चली जाती हैं। अब ये बहुत अजीब सा तर्क है क्योंकि दूसरी माएँ भी नैहर जाती होंगी, मायके जाती होंगी, लेकिन ख़ासकर ये जो मोहम्मडन शब्द का इस्तेमाल किया जा जा रहा है। अध्यापिका का कहना है, और हम मान भी ले सकते हैं कि उनके मन में कोई सक्रिय नफ़रत नहीं थी, लेकिन यह जो निष्क्रिय नफ़रत है जो मन के अवचेतन में बैठी हुई है, यह नफ़रत के पहले जो चीज़ पैदा होती है वह अलगाव है, वह अलगाव और ख़ासकर उस पहचान से एक बुराई को चिन्हित करना कि मुसलमान माएँ अपने माँ बच्चे के मामा के यहाँ लेकर चली जाती हैं। इसको आप अंग्रेज़ी में कैजुअल इस्लामोफोबिया कह सकते हैं, आ, लेकिन ये कैजुअल इस्लामोफोबिया हमारे समाज में कितनी व्याप्त है। जैसे कैजुअल एंटीसेमिटिज्म जर्मनी में कितना व्याप्त था, वो कैजुअल एंटीसेमिटिज्म कैसे एक्टिव एंटीसेमिटिज्म में तब्दील होता था, कब आप किसी को सिर्फ चढ़ाते थे और कब आप उसका किप्पा उछाल देते थे, इन दोनों में कितनी कितना दाय फासला था, यह तय करना बहुत मुश्किल है। लेकिन जर्मनी ने वह तय किया, यानी यूरोप में जो एक एंटीसेमिटिज्म या यहूदी विरोध सदियों से मौजूद था और जिसकी गंभीरता को नहीं समझा गया, उसने हिटलर को जन्म दिया।
अपूर्वा सर, तो क्या ये मान लिया जाए कि नफ़रत को अब एक हमारे समाज में मौन स्वीकृति मिल गई है?
बिल्कुल, हमें इसमें आप इस घटना को छोड़ दें, यह यह घटना क्या बतलाती है? यह घटना सिर्फ यह बतलाती है कि जो आ, मुसलमान विद्वेष, मुसलमान के प्रति विद्वेष हमारे मन में, अवचेतन में बैठा हुआ था, अब उसको ढिठाई से व्यक्त होने का मौका मिल गया है और उसको इस बात का पूरा पता है कि इसके लिए उसे कोई दंड नहीं मिलेगा, बल्कि हो सकता है इसके चलते उसे कोई फ़ायदा हो जाए, राजनीतिक फ़ायदा हो, आर्थिक फ़ायदा हो, दूसरे किस्म के फ़ायदे हों। तो लेकिन यह अवचेतन में बैठा हुआ इस्लाम या मुसलमान के प्रति विद्वेष, अगर आप पिछले और और इस घटना के बाद बहुत सारे मुसलमानों ने लिखा कि उन्होंने इस चीज़ को अनुभव किया है क्लास में, शायद ही कोई मुसलमान बच्चा हो या बच्ची हो जिसने मुसलमान के प्रति अपमानजनक, फब्ती, छींटाकशी, व्यंग्य न सुना हो। तो यह अनुभव आठ दस पीढ़ियों का है और और उन उन सारे शब्दों से सारे बच्चे परिचित हैं। तो हमें हमें तो ये मालूम है कि ये हमारे समाज में है, हमारे घर में है। आ, हमारे घरों में अक्सर पाखाना को पाकिस्तान कहते हैं, है ना। शहरों में यह बात बहुत आम है कि अगर एक मुसलमान बहुल बस्ती है, आप कहाँ जा रहे हैं? पाकिस्तान जा रहे हैं। पाकिस्तान घृणा का प्रतीक है। तो ये सारी चीज़ें तो इतनी आम हैं और हमारे सामाजिक व्यवहार में पैबस्त हैं कि हमें उसका एहसास भी नहीं होता है और कोई इसका एहसास कराता भी नहीं है क्योंकि ये बात बुरी लगती है।
इससे हटकर अब हम विश्वविद्यालयों की तरफ लौटते हैं। प्रभात पटनायक ने अभी हाल ही में एक लेख लिखा और उन्होंने कहा कि सरकार ने यूनिवर्सिटीज़ को किलिंग फील्ड्स के रूप में तब्दील कर दिया है, चाहे वो जे एन यू हो, डी यू हो, विश्व भारती हो या फिर हालिया उदाहरण जो है अशोका यूनिवर्सिटी का है। अगर मैं आपके पर्सपेक्टिव से समझूं कि किसी भी सरकार के लिए विश्वविद्यालय इतने महत्वपूर्ण क्यों हो जाते हैं, तो आप क्या कहेंगे?
देखिए, विश्वविद्यालय इसलिए हर सरकार के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं दुनिया भर में, क्योंकि विश्वविद्यालय स्वतंत्र विचार के केंद्र हैं और इसलिए विश्वविद्यालय को नियंत्रित करना हर सरकार अपना फ़र्ज़ समझती है। वे सरकारें नहीं जो कि उदार जनतंत्र में विश्वास करती हैं, लेकिन बाकी सारी विश्वासें इसमें यकीन करती हैं। और इसीलिए वो ईरान हो, इस्लामी क्रांति के बाद उन्होंने सबसे पहला हमला विश्वविद्यालय पर किया, या सोवियत यूनियन हो जिसमें स्टालिन ने विश्वविद्यालयों को नियंत्रित किया, या चीन हो जिसने जहाँ विश्वविद्यालय अब सबसे ज़्यादा नियंत्रित हैं, आप वहाँ सरकार के विरुद्ध कुछ नहीं बोल सकते, आप किसी नीति की आलोचना नहीं कर सकते, या मैकार्थी के समय का अमेरिका हो। तो विश्वविद्यालय में स्वतंत्र चिंतन का अवकाश होता है। यह एक ऐसी जगह है जहाँ समाज क्या सोच रहा है, क्या नहीं सोच रहा है, उससे आज़ाद जो नए दिमाग आते हैं वो अपनी बात कह सकते हैं, दूसरे लोग कह सकते हैं, असहमतियों की जगह है। और विश्वविद्यालय की अवधारणा ही आलोचना पर टिकी हुई है।
यह हर स्थापित विचार की आलोचना कर सकती है। वह स्थापित विचार विज्ञान में होगा, मनोविज्ञान में होगा, वह स्थापित विचार राजनीति में होगा।
तो शायद रास्ता भी आगे इसी से निकलेगा।
और और इसी से तो निकलेगा। जब आप एक स्थापित विचार को आलोचनात्मक ढंग से देखेंगे तभी आप नया विचार कर पाएंगे। लेकिन सत्ताएं यह चाहती हैं कि उनको कोई चुनौती ना दी जाए, क्योंकि वो हटना नहीं चाहती हैं और इसीलिए वे आलोचना को बर्दाश्त नहीं कर सकती हैं। तो जो भी सत्ता एक विचारधारात्मक सत्ता है, वो दक्षिण की हो या वामपंथी विचारधारात्मक सत्ता हो, वह नियंत्रित करना चाहती है स्वतंत्र चिंतन को और इसलिए विश्वविद्यालय उसका पहला निशाना बनते हैं, क्योंकि यहाँ नौजवान आते हैं और यहाँ ऐसे लोग रहते हैं जो आपस में स्वतंत्र ढंग से असहमतियों को व्यक्त कर सकते हैं और असहमतियों को ऐसे व्यक्त कर सकते हैं जिसमें आप एक दूसरे के दुश्मन ना हों। यानी असहमति आपका अधिकार है और मेरा आपसे असहमत होना अधिकार है और इसी से हमारा कारोबार आगे बढ़ता है। लेकिन आप जैसा जानते हैं कि जो सर्वसत्तावादी सत्ताएं होती हैं या जिनको आप टोटलिटेरियन स्टेट कहते हैं, टोटलिटेरियन स्टेट इसीलिए टोटलिटेरियन है कि वो आ, आपका दिमाग और सत्ता का दिमाग दोनों में कोई फ़र्क नहीं रहने देना चाहता है। तो जनता पूरी तरह से सत्ता की हो और इसलिए विश्वविद्यालय पर पूरा कब्जा हो।
एक सवाल जो बनता है, लाजिम जो बनता है, वो ये कि नफ़रत से जो बाहर निकलने का जो रास्ता है, जो वो आ, कैसे होगा, क्योंकि चीज़ें तो दुराह होती जा रही हैं।
पहले तो इस बात को स्वीकार करना कि हमारे बीच में है और इस बात को स्वीकार हर किसी को करना होगा, हमें करना होगा, हमारी सत्ता को करना होगा। इसमें एम्बैरेसमेंट की बात नहीं है। देखिए, कनाडा में एक पाकिस्तानी मूल के परिवार को एक श्वेत कैनेडियन व्यक्ति ने कुचल दिया। उसके बाद क्या हुआ? कनाडा के प्रधानमंत्री ने आकर कहा गलत था। कनाडा के प्रधानमंत्री ने कहा कि यह इस्लामोफोबिया के चलते हुआ। कनाडा की संसद बैठी इस एक घटना पर, उस संसद ने में बहस हुई, सारे दलों ने एक स्वर में कहा कि यह इस्लामोफोबिया के चलते था। कनाडा के प्रधानमंत्री ने कहा कि इसको हल्के से मत लीजिए, हल्के में मत लीजिए। आप घरों में जो मजाक करते हैं, डाइनिंग टेबल पर जो मजाक करते हैं, उसमें जो इस्लामोफोबिया होता है वह तब्दील होता है इस तरह से। तो पूरी कैनेडियन राजनीतिक समुदाय में इसको लेकर एक सहमति थी। न्यूजीलैंड में मस्जिद के बाहर हमला हुआ, न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री ने क्या किया?
प्रधानमंत्री
गई अगले जुमे के दिन सामूहिक नमाज में शामिल हुई, उन्होंने अपना सर ढका उनके उनके साथ समर्थन में। तो जब तक आप यह बात नहीं कहेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ कहावत भी है कि महाजन जिस रास्ते जाते हैं लोग उस रास्ते जाते हैं। महाजन यानी एलीट, जो अभिजन है, अभिजन में शासक शामिल हैं, जो प्रभावशाली लोग हैं वो शामिल हैं, विश्वविद्यालयों के लोग शामिल हैं, उद्योगपति शामिल हैं, हमारे फिल्मी सितारे शामिल हैं। जब तक वे सब नहीं कहेंगे कि पहले इस बात को स्वीकार करें, और अपराध जिस तरह का है उसको वही कह के बुलाएं, उस पर पर्दा डालने की कोशिश ना करें, है ना। कनाडा ने पर्दा नहीं डाला। अमेरिका में अभी भी काले लोगों की हत्या हुई तो अमेरिका का राष्ट्रपति निकल के आता है, बोलता है गलत है। फ्रांस में अभी एक इमिग्रेंट की हत्या हुई, मैक्रोन को, मैक्रोन ने आके कहा ये अनएक्सेप्टेबल है और ये नहीं होना चाहिए और डिस्टर्बिंग है। लेकिन हमारे यहाँ हत्याएं होती रहती हैं, नफ़रत के कारण हत्याएं होती रहती हैं और पूरा हमारा जो शासक वर्ग है वह खामोश रहता है, हमारे अभिजन खामोश रहते हैं। तो जनता को यह समझने का मौका नहीं है कि दरअसल रास्ता क्या है। वह तो हमें करना पड़ेगा हर स्तर पर, शिक्षा संस्थानों में, अखबारों में, मीडिया में, और जहाँ भी जगह मिले वहाँ। कायदे से अभी हमारे जितने खेल के सितारे हैं उनको बोलना चाहिए था, हमारे जो फिल्मी सितारे हैं उनको बोलना चाहिए था, उद्योगपतियों को बोलना चाहिए था। आखिर शिक्षा की दुहाई तो हर कोई देता रहता है। वो यही बोल सकते थे कि ये कैसे बर्दाश्त किया जा सकता है कि शारीरिक दंड दिया जा रहा हो। किसी उद्योगपति ने नहीं कहा, किसी फिल्मी सितारे ने नहीं कहा। इसका मतलब अगर समाज का मन विचलित नहीं होता है हिंसा से तो फिर उस समाज का विनाश निश्चित है।